नमस्कार, मैं हूं डेजी और आपका स्वागत है Gupshup News पर। अभी तक पूरी दुनिया कोरोना वायरस के एक ही स्ट्रेन से उबर नहीं पाई है कि नई आशंका ने चिंता को और बढ़ा दिया है। वैज्ञानिकों ने आशंका जताई है कि सुअरों को संक्रमित करने वाला कोरोना वायरस मनुष्य में भी फैल सकता है। एक रिसर्च में कहा गया है कि ये वायरस वैश्विक अर्थव्यवस्था के साथ ही मानव स्वास्थ्य को भी प्रतिकूल रूप से प्रभावित कर सकता है। इस तरह के कोरोना वायरस से सुअरों को दस्त होता है। रिसर्चर्स के अनुसार कोरोना वायरस के स्ट्रेन को swine acute diarrhoea syndrome corona virus के तौर पर जाना जाता है। ये कोरोना वायरस चमगादड़ों से उभरा और इसकी जानकारी 2016 में सामने आई थी। इसके बाद से इससे पूरे चीन में सुअरों के झुंड संक्रमित हुए हैं। इन अनुसंधानकर्ताओं में अमेरिका में चैपल हिल स्थित यूनिवर्सिटी ऑफ नॉर्थ कैरोलिना के अनुसंधानकर्ता भी शामिल थे। आशंका जताई गई है कि इस तरह की बीमारियों से दुनिया में उन कई देशों की अर्थव्यवस्था प्रभावित हो सकती है जो सूअर के मांस पर निर्भर है। पीएनएएस जर्नल में प्रकाशित इस नए अध्ययन के अनुसार वैज्ञानिकों ने S A D S C O V से संभावित खतरे का आकलन करने के लिए प्रयोगशाला में परीक्षण किए। इससे ये बात सामने आई कि ये वायरस मनुष्य के लीवर और आंतों की कोशिकाओं में तेजी से बढ़ सकता है। वैज्ञानिक ने अध्ययन में लिखा है कि S A D S C O मनुष्य के फेफड़ों और आंतों की कोशिकाओं में बढ़ सकता है। ये कोरोना वायरस वैश्विक अर्थव्यवस्था और मानव स्वास्थ्य पर नकारात्मक प्रभाव डाल सकता है। ये virus beta corona virus S A R S C O V two के परिवार का है, जो मनुष्य में श्वसन संबंधी बीमारी कोविड नाइन्टीन का कारण बनता है। S A D S C O V एक अल्फा कोरोना वायरस है जो सुअरों में पेट और आंत संबंधी बीमारी का कारण बनता है। वैज्ञानिकों ने कहा कि इस वायरस से गंभीर दस्त और उल्टी होती है और ये विशेष तौर पर कम आयु के सुअरों के लिए घातक है। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए धन्यवाद।